नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है वो है Resistance के ऊपर कि जो हमारे पास नए मैकेनिक भाई होते हैं उनको प्रॉब्लम क्या आता है, Resistance का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। अब वहाँ पर क्या होता है कि जैसे कि आपका Resistance हमारा जैसे टेन के Resistance है किसी सर्किट के अंदर लगा हुआ है और वहाँ पर प्रॉब्लम बहुत से भाइयों को ये होता है कि जैसे अगर टेन के Resistance नहीं मिलता है तो वहाँ पर क्या होता है कि उसके आसपास का जो Resistance होता है वो हम लगा देते हैं। अब जैसे कि टेन के Resistance हमें कहीं नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि जो हमारे पास यहाँ पर Resistance अगर फोर पॉइंट सेवन के का भी Resistance है, इस Resistance को फोर के सेवन भी बोलते हैं, यानी कि फोर पॉइंट सेवन के भी बोलते हैं और फोर के सेवन भी इस Resistance को बोलते हैं। अब यहाँ पर एक Resistance हमारे पास आता है फाइव के सिक्स, तो ये भी इसी तरीके से है, फाइव के सिक्स भी बोल सकते हैं और फाइव पॉइंट सिक्स के भी बोल सकते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, जब ये दो Resistance हम Resistance जब हम सीरीज के अंदर लगा देंगे तो यहाँ पर क्या होगा, अगर हमने फाइव के सिक्स लगाया है तो ये कम से कम हमारा ग्यारह के के आसपास हो जाएगा, यानी कि ग्यारह के का Resistance बन जाएगा। और यहीं पर अगर हमारे पास ये Resistance सीरीज के अंदर इस तरीके से लगा हुआ है और Resistance है हमारा फोर के सेवन, अब यहाँ पर क्या होगा, ये Resistance कम से कम हमारा बन जाएगा नाइन के के आसपास, यानी कि नाइन के से हल्का सा ऊपर या नीचे होगा और चल जाएगा। तो यहाँ पर इस तरीके से आप Resistance का यूज कर सकते हैं कि जैसे कि अगर आपको कोई Resistance नहीं मिलता है, अब टेन के का Resistance था हमें नहीं मिला तो हमने फोर के सेवन को सीरीज के अंदर करके नाइन के बना के उसे लगा दिया। अगर हमारे पास फाइव के सिक्स Resistance था, हमने सीरीज के अंदर इसको लगाया, हमारा ग्यारह के का Resistance हो गया, वो भी इसके आसपास है, वो चल गया। अब यहाँ पर बात करते हैं कि अगर हमारे पास इन दोनों में से भी Resistance नहीं है तो एक Resistance हमारे पास आती है एट के टू, एट के टू Resistance है, वो भी लग जाती है, वो भी काम करती है, हल्का फुल्का फ़र्क होता है। तो ऑडियो सर्किट के अंदर आप लगा सकते हैं, वहाँ पर कोई प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं आएगा। और यहाँ पर आपको बारह के का भी Resistance मिल जाएगा, बारह के भी Resistance चलता है। तो इस तरीके से बहुत सी Resistance जो होती है हमारे पास अवेलेबल नहीं होती हैं, तो हम उसको एडजस्ट करके लगाते हैं कोई भी सर्किट में। अब यहाँ पर बहुत से भाइयों का ये क्वेश्चन होता है कि सर Resistance को हम के किलो ओम में, के के ओम के अंदर, ओम्स के अंदर कैसे पहचानेंगे। तो यहाँ पर क्या होता है, जब Resistance हमारी एक नंबर से स्टार्ट होती है और ये हमारी जो है हज़ार हज़ार ओम्स तक ये जाती है, यानी कि एक नंबर से लेकर, एक नंबर से लेकर कैसे जाती है, जैसे कि हमारा वन ओम्स हो गया, वन ओम्स हो गया, फिर हमारा टू ओम्स हो गया, इस तरीके से फिर हमारा थ्री ओम्स हो गया। तो इस तरीके से अब यहाँ पर 3.3 ओम्स का Resistance होता है 2.2 ओम का Resistance होता है। तो इस तरीके से ये हज़ार पे जाएगा और जब ये हो जाएगा हज़ार ओम्स का Resistance, तब ये बनता है हमारा वन के, यानी कि हज़ार ओम्स होने के बाद तब ये हमारा वन के का Resistance बनता है। आप कभी भी वन के का Resistance अगर मल्टीमीटर को ओम्स के अंदर चेक करोगे तो वो हज़ार या नौ सौ कुछ के आसपास दिखाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, जब हमारा हज़ार का काउंटिंग पूरा हो जाता है, यानी कि वन से लेकर अगर हज़ार ओम्स का जो काउंटिंग है वो पूरा हो गया, पूरा होने के बाद फिर के चल जाता है। के का मतलब क्या हुआ, अब जैसे कि यहाँ पर एक Resistance है हमारे पास वन के टू, अगर वन के टू का Resistance है तो वो कितने ओम्स में होगा, तो उसका जो ओम्स है वो कम से कम बारह सौ आएगा, बारह सौ ओम्स आएगा उसका Resistance. और अगर यहीं पर अगर हमारे पास अगर वन के फाइव के का Resistance होगा, यानी कि वन पॉइंट फाइव के भी हो सकता है, वन के फाइव भी, यानी कि दोनों Resistance सेम है, तो इसका जो ओम्स है वो कितना निकल के आएगा, इसका ओम्स आएगा कम से कम पंद्रह सौ ओम्स, क्योंकि पंद्रह सौ ओम्स होने के बाद तब जाके ये वन के फाइव Resistance बना है। यानी कि यहाँ पर आपका जो Resistance है वो उसी हिसाब से बनता है, जैसे कि आपने यूट्यूब पे देखा है कि जब आपके हज़ार लाइक हो जाते हैं तो वहाँ पर के आ जाता है, जब आपके दो हज़ार के हो जाते हैं तो वहाँ पर दो हज़ार जैसे ही पहुँचता है तो वो टू के हो जाता है। तो इस तरीके से Resistance का भी यूज है, Resistance भी के के अंदर ओम्स के अंदर इसी तरीके से जाएगी। और यहाँ पर मैंने आपको बताया कि कोई भी Resistance कभी भी आपको नहीं मिलता तो इस तरीके से लगा सकते हैं आप, ऊपर नीचे हो सकता है थोड़ा बहुत, लेकिन उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब जैसे कि हमें हमारे पास Resistance हंड्रेड ओम किसी सर्किट में लगाना है, लेकिन हंड्रेड ओम का जो Resistance है वो हमें नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, तो इसके आसपास का जो Resistance है हमारे पास 120 ओम्स भी होता है, हमारे पास 120 ओम्स मिल जाता है। अगर 100 ओम नहीं मिल रहा है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, सीरीज के अंदर दो Resistance इस तरीके से लगाएंगे हम यहाँ पर, और Resistance कौन सा होगा हमारा छप्पन ओम्स, छप्पन ओम्स का जो Resistance है वो हमारा हंड्रेड ओम्स के आसपास पहुंच जाएगा। हमारा सर्किट वैसे ही काम करेगा जैसे काम करता है। तो इस तरीके से आप कोई भी जो Resistance है उसका यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरा ये जानकारी आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।